आज की इस वीडियो में हम JAI MICROCHIP की एबिलिटी का टेस्ट करने वाले हैं, जो कि free fire में दो न्यू गन आई है। एक का नाम है चार्ज बस्टर और एक का नाम है M eighteen eighty seven X. और जहां तक जे की एबिलिटी देखा जाए तो शॉटगन में वर्क करती है और शॉटगन में यदि तीन एमओ रहेगी तो वहां पर जे की एबिलिटी वर्क करनी चाहिए। तो हम इसी का टेस्ट करेंगे कि यहाँ पर होता है क्या नहीं। तो आप देख सकते हो कि सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर चार्ज बस्टर है। तो हमने एक बंदे को यहाँ पर नॉक किया, किल कर नॉक करने के बाद यहाँ पर एमओ मिलती है। तो ट्रेनिंग में तो किल ही होते हैं। तो आप देख सकते हो कि किसी भी प्रकार की हमें यहाँ पर रिलोड देखने को नहीं मिल रहा है, जो कि एक गोली अपने आप रिलोड हो जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर किसी भी तरीके की एमओ रिलोड नहीं हो रही है। तो आप समझ सकते हो कि चार्ज बस्टर में JAI MICROCHIP की एबिलिटी काम नहीं करती है। इसके बाद हम बात करते हैं जो अपनी तीन गोली वाली शॉटगन है उस पर जे की एबिलिटी वर्क करती है नहीं, JAI MICROCHIP की एबिलिटी। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखना कि दो दो गोली में एक एक बंदे निपटेंगे। तो यहाँ पर दो गोली हम इसके ऊपर चला देते हैं। तो आप देख सकते हो कि वापस से दो गोली हो चुकी है, मतलब कि एक गोली अपने आप रिलोड हो गई है। अब इसके ऊपर भी हम दो गोली चलाएंगे तो एक गोली हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो तो गाइस JAI MICROCHIP की एबिलिटी जो न्यू शॉटगन है M eighteen eighty seven X जो कि तीन गोली वाली है, तो उसमें जे की एबिलिटी वर्क करती है। तो आप समझ सकते हो कि ये वाली शॉटगन आप चलाते हो तो गाइस आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा देखने को मिलने वाला है। तो इसमें तीन गोली है इसलिए इसकी एबिलिटी वर्क कर रही है। और यदि बात करें एम टेन की तो इसमें आप देख सकते हो कि छः गोली मेरे पास है और मैं चारों बंदों को निपटा दूंगा और लास्ट में भी मेरे पास छः गोली बचेगी। तो इस तरीके से ये शॉटगन में वर्क करता है, लेकिन गाइस जो चार्ज बस्टर में वर्क नहीं करता है और जो अपनी दो गोली वाली शॉटगन है उसमें भी वर्क नहीं करता है। दो गोली वाली की जगह तीन वाली आ जाएगी तो उसमें वर्क करने लगेगा, लेकिन दो गोली वाली में ये वर्क नहीं करता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं दो गोली वाली शॉटगन चला रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर किसी भी तरीके की एबिलिटी वर्क नहीं कर रही है, जो कि दो गोली वाली में नहीं करेगी, तीन गोली वाली शॉटगन में जे की एबिलिटी वर्क करती है। तो गाइस जे की एबिलिटी क्या है कि जितनी भी S M G, S G, A R और पिस्तौल, यदि हम इनसे किसी भी बंदे को नॉक करते हैं तो 45% एमओ उसमें अपने आप रिलोड हो जाती है और वो जो एमओ रिलोड होती है वो हमारे बैकपैक से नहीं लगती है, उसको JAI MICROCHIP खुद ही देता है। तो गाइस आप समझ सकते हो कि यहाँ पर यदि आपका बैकपैक जल्दी भर जाता है तो वहाँ पर आप JAI MICROCHIP का यूज़ कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ये आपके स्टोरेज को काफ़ी बचाएगा। आप किसी भी एनिमी को नॉक करोगे तो वहाँ पर आपकी एमओ बची रहेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने तीन बंदों को निपटा दिया, लेकिन अभी भी यूएमपी में इकतालीस की इकतालीस, यहाँ पर फुल एमओ लगभग है, यहाँ पर बयालीस एमओ आती है तो इकतालीस तो बची हुई है। तो गाइस आप समझ सकते हो यदि आप JAI MICROCHIP यूज़ करते हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में हमने जो न्यू शॉटगन आई थी उन दोनों में इसका टेस्ट किया, तो गाइस उसमें से एक में इसने काम नहीं किया, एक में काम किया। चार्ज बस्टर में इसकी एबिलिटी काम नहीं करती है, लेकिन जो तीन गोली वाली शॉटगन है उसमें काम करती है। तो यदि वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना।